एकले वीडियो में आप सभी को स्वागत है आज की वीडियो में हम देखेंगे नोकिया 6 2018 एडिशन का कैमरा डीटेल सेटिंग जी हाँ यह है नोकिया 6 2018 एडिशन और डिजाइन एलिमेंट्स तो मुझे बहुत अच्छा लगा इस मोबाइल का बहुत ही खुबसरत है मोबाइ कहते है वैसे कॉपर का कलर है यहां पर तो बहुत ही अच्छा दिखता है नोकिया 6 चलिए आज के वीडियो में अभी हम देखेंगे नोकिया 6 की डिटेल कैमरा सेटिंग्स तो कैमरा पर इंटरफेस पर डिरेक्ली जाने के लिए जस्ट आप इस लॉक का बटन जो है तो तरह से capture कर सकते हैं और मैं कुछ दिनों से test कर रहा हूं इस mobile को तो camera user interface तो बहुत ही अच्छा है I mean की बहुत ही अच्छी तरह से focusing system work होता है इस camera में बिलकुल hunt नहीं करता बिलकुल आपको stutter नहीं देता है बहुत ही detail में pictures मिलेंगे जहां पर भी आप tap करते हो तो बहुत ही अच्छे pictures clarity वाल आपको इस mobile में मिलेंगे तो चले start करते है camera detail settings तो सबसे पहले left side में देखे ये है selfie camera को activate करने के लिए just एक बार tap करेंगे तो selfie camera यहां पर activate हो जाएगा और next है auto flash इसको आप manually on कर सकते है manually off कर सकते है यानि कि forceably आप अगर flash को on करना चाहते है तो यह on कर सकते है auto mood है off है तो देखे HDR mood है next HDR यानि high dynamic range जैसे के आपको पता है जब भी picture landscape especially तो बहुत सारा ऐसे bright sky होता है और ठीक से exposed नहीं हो रहा है dark मिल रहा है आपको foreground elements तो HDR को आप activate करके on करके pictures को लेंगे तो बहुत ही अच्छी तरह से वो whites and darks ठीक से cover होके lit होके आपको bright और अच्छे detail pictures मिलेंगे लेकिन आपको एक ध्यान में रखना है कि आपको बिल्कुल camera shake नहीं करना है अगर shake करेंगे तो detail सा जो भी sharp रहता है वो थोड़ा blur हो जाएगा तो अच्छी तरह से आप steady hand से पकट के आप HDR मिलेंगे तो बहुत ही detail वाला picture साब को जरूर मिलेगा तो आप auto पर भी छोड़ सकते है या फिर manually turn off कर सकते है ऐसा नेक्स सेटिंग है timer तो timer activate करेंगे 3 seconds 10 seconds का है तो 3 seconds पर अगर रखेंगे देखिए एक बार tap करके हम अगर picture लेना चाहते है तो after 3 seconds ऐसे beep होके तो 3 seconds के बाद capture ऐसे automatically हो जाएगा तो timer को यहां से आप activate कर सकते है यह especially selfies लेते वक्त बहुत ही use होगा अगर आप बहुत सारे persons है और selfie लेना चाहते है तो आप 3 seconds 10 seconds को activate करके अच्छी तरह से पोस्ट देके आप picture को ले सकते है नेक्स्ट है त्री मूट्स यहां पर अवैलेबल है single dual and picture in picture तो single जैसे कि यहां पर symbol है just rare camera अगर on है तो पीछे का camera से capture कर सकते है dual camera में अगर आप अपने friends के साथ अपना भी लेना चाहते है तो दोनों camera activate कर दीजिए तो आपका frame भी miss नहीं होगा तो बहुत यह अच्छा feature है और picture in picture mode यानि corner में आपका picture मिलेगा selfie का और जो भी camera है वो big size picture में आपको मिलेगा तो उसके बात है beauty mode देखिए हम beauty mode on and off है तो इसमें beauty mode इतना ठीक से नहीं work होता है unfortunately मैंने टेस्ट किया हूं तो ठीक से वो recognize नहीं करेगा जैसे अभी artificial intelligence वाला बहुत ही अच्छी तरह से work हो रहा है software algorithm से तो वैसे इसमें beauty mode इतना भी खास से वर्क नहीं होता है लेकिन खैर आपको beauty mode capture करने के लिए option है तो आप ले सकते देखिए बिल्कुल focus hunt नहीं करता है लूज नहीं होता है बहुत ही beautifully focus होता है इस Nokia 6 में वह वह बात मुझे बहुत ही अच्छा लगा Nokia 6 का तो अभी एक बार ऐसे tap to focus करेंगे तो instantly focus होगा just capture कीजिए beauty mode full-on है इसमें तो वो मुझे इतना अच्छा नहीं लगा कि beauty mode इतना recognize होके soft background नहीं लता है तो वह disappointing thing यहां पर देखे edit करने के लिए बहुत ही अच्छी तरह से दिया है Nokia 6 में इसमें फिल्टर से डाल सकते है या फिर इसका lighting बढ़ा सकते है जो कि exposure compensation होता है और color को भी saturate कर सकते है तो थोड़ा details लाने के लिए pop भी दिया है जो कि dramatic करने के लिए यह वाला setting मुझे बहुत ही अच्छा लगा और instantly आप एक बार tap कर दीजिए तो और एक picture आपको save हो जाएगा यह setting मुझे सबसे अच्छा लगा क्यूंकि instantly आप जल्दी से edit करके share कर सकते है अपने pictures को तो आप beauty mode यहां से activate कर सकते है दोनों selfie के लिए हो या फिर rare camera के लिए beauty mode on and off तो यहां पर three stripes है अगर एक बार tap करेंगे आप panorama भी आप ले सकते है इस mobile में obviously तो next है pro mode pro level mode में देखे बहुत सारे ऐसे customized options है आप अच्छी तरह से ले सकते हैं the first one है कि auto white balance तो auto white balance अगर especially यह ज्यादा work indoor situations में ही होता है क्योंकि ठीक से coloring अगर sensor detect नहीं करता है तो आप auto को change करके just as swipe करते जाए तो manually वो यहां पर दिखाए देगा कि shade बाला हो या फिर tungsten का bulb अगर indoor में है यहां से आप change कर सकते हैं एक disappointing thing यह है कि आप manually customize करके number type नहीं कर सकते है manually customize नहीं कर सकते white balance को सिर्फ जो भी default ऐसे options available है सिर्फ उसी को activate करके use कर सकते है तो इतना भी इसका फायदा नहीं अगर कुछ situation में work होता है तो ठीक है तो focus mode है next तो manually आप focus कर सकते है infinity to closest distance सपोज अभी यह देखते है कि देखिए आप closest distance रखने के लिए manually आप ऐसे focus करके देख सकते है और जो भी focus अगर ठीक से मिलता है फ्रेम में तो इतने distance में ठीक से मिल रहा है तो ऐसे capture कर सकते है manually focus करके तो autocorrect के लिए just left में छोड़ दीजे ऐसा तो auto mode पर आ जाएगा वो next iso setting तो manually iso starting from 100 to all the way 3200 iso है which is good usually iso आप auto heat छोड़ दीजे क्योंकि अगर ज्यादा number बढ़ाएंगे तो obviously noisy images मिलेगा आपको तो इसलिए वो auto heat ठीक से work करेगा exposure को compensate करके automatically तो next mode है यहां पर एक बार tap करेंगे तो shutter speed तो manual control है तो shutter speed obviously रहना चाहिए मुझे इतना भी interesting नहीं लगा shutter speed क्यूंकि just 1 by 500 है बहुत सरे cameras में 1 by 3000 2000 तक जाता है तो आप instantly कुछ motion movements को capture करना सकते हैं तो अच्छी तरह से कर सकते हैं वहाँ पर लेकिन फिलाल इसमें 1 by 500 है तो चल जाना चाहिए not a bad thing at all लेकिन फिर भी 1 by 500 2 up to 4 seconds है बस तो अगर आप silky slow movements का जो भी capture करना चाहते waterfall का हो ऐसे तो आप around 2 to 4 seconds रखके आप capture करें तो बहुत ही smooth images आपको मिलेंगे तो यह ऐसे आप short speed को change कर सकते है अटो पर लाने के लिए हां पर छोड़ना पड़ेगा next exposure compensation तो अभी क्या होता है कि कहीं बार देखे अभी जैसा कि black color है वहाँ पर तो अगर इसको भी मुझे ठीक से compensate करना है exposure को तो मैं क्या कर सकता हूं कि इसको थोड़ा अगर मैं plus one stop तक जाता हूं तो देखे very bright image already one stop पर आ चुका है unfortunately 0.5 stop रहना था तो नहीं है तो one plus two तक जाता है plus one and plus two that's it and under expose करने के लिए आप minus two तक जा सकते हैं तो ऐसे exposure को compensate करके आप pictures को ले सकते है for example जैसे कि मैंने बताया कि एक बार ऐसे tap करेंगे तो एक slider मिलता है आपको tap and hold करेंगे तो lock होके तो यहां से भी आप slider को up and down करेंगे तो auto mode में आप exposure को compensation का जो भी है वो change कर सकते है तो इतने सारे settings है pro level में और एक settings पर जाने के लिए यहां पर settings है तो यहां पर आपको shutter sound change करने के लिए हो या फिर ऐसे अलग-अलग settings आपको मिलेंगे देखें Android 8.1 का एक disadvantage यह है कि वो पता नहीं क्या update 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 करते रहते जस्ट आप एक बार ऐसे swipe करेंगे तो brightness बिल्कुल change नहीं कर सकते है कहीं से भी तो again you have to second time आपको ऐसे swipe करके सिर्फ brightness change करेंगे लिए दो बार दो step लेना पड़े आपको तो ऐसे bright change होता है which is a very bad thing from the Android 8.1 upgrade तो यह है देखे settings में shutter control है अगर आप यहां पर information नहीं देखना चाहते है तो आई करके एक बार tap करेंगे तो वो minimize हो जाएगा अगर आप detail से चाहते है कि क्या है वो आप जाने तो आप एक बार tap करेंगे तो वो बताएगा तो shutter control long press on shutter to take burst shots है तो वो है अगर tap करके hold करेंगे तो वो burst shot more than one picture instantly one second में around 10 to 20 pictures ले लेगा वो तो वो ले सकते है अगर आप frames को miss नहीं करना चाहते है next is shutter sound obviously तो वो जब capture करेंगे sound आता है अगर निकलना चाहते है वो sound तो shutter sound को off कर दीजिए ऐसा next is grid viewfinder में grid दिखाए देगा तो rule of third अगर ठीक से आप composition को अच्छी तरह से लेना चाहते है तो grid को on किजिए water mark भी दिया है यहाँ पर तो mirror photos for friend camera मान लिजे अगर आप selfie से picture ले रहे है ठीक से आपका अगर वो flip होके आ रहा है आपका picture तो आप mirror photos को on कर सकते हैं next is location tag geographic location tag करने के लिए यहां से आप activate कर सकते हैं अगर आप चाहते हो कि यहां से मैंने picture लिया था तो location को भी tag करना है तो वो एक बार activate कर दिजिए data storage phone memory and micro sd card यहां से change कर सकते हैं next is resolution which is good they have given the option option आपको option मिलता है कि धेर सरे resolution जब भी आप कुछ capture करना चाहते है अगर instantly आप social network पर share करना चाहते है तो 16 Megapixel में लेंगे तो ज्यादा IMB आपको मिलेगा तो अगर आप 16 is to 9 aspect ratio में 4 Megapixel का लेंगे तो instantly आपका काम भी हो जाएगा और share भी जल्दी से बिना ज्यादा data यूज किये हो जाएगा तो ऐसे अगर options देते हैं बहुत ही अच्छा है ऐसे वी वो वी नाइन में जो कि मैं टेस्ट कर रहा हूं उसमें भी अवेलेबल नहीं है ऐसा option वो निकाल दिये है सिर्फ नार्मल स्क्वाइर और फुल मूड दिया है विच इस परी अनफॉर्चने टिंग विच इस वरी बाड तिंग तो इन मैं ओपिनियन तो यहां पर 16 मेंगा पिक्सल फॉर इस्टू तो तो नहीं है मुझा इतना भी वह अच्छा भी नहीं लगता है देखे आपर अभी नोक चेंज करके देखते हैं कि आता है या नहीं you can just move this तो यह है 16 is to 9 aspect ratio यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं अभी हम ऐसे swipe करेंगे तो 2018 तो यहां से आप copyright info change कर सकते हैं which is nice देखिए अभी हम tidbits करके लिख कर देखते हैं कि copyright symbol भी डालेंगे यहां पर तो यहां से copyright symbol टिट बेट्स चस्ट प्रेस ओके खूल तो टिट बिट्स करके आप ऐसे copyright अपना नाम भी आप डालके watermark को लिख सकते हैं तो यहां से आप watermark को चेंज कर सकते हैं जो चाहिए वो रख सकते है 16MP का capture कर सकते हैं उसको फिर से चेंज करने के लिए settings पर जाना पड़ेगा आपको तो ऐसे आप resolution का change कर सकते हैं even for the front facing camera जो की 4 is to 3 aspect ratio 8MP ही है selfie का camera तो maximum वो है और 16 is to 9 aspect ratio तो फुल मूड लेना चाहते है तो फिर से वो 8MP से आपको 4MP, 2MP करके आपको फुल मूड देगा तो इतने सारे settings है रिस्टोर करने के लिए हां से है तो इतने सारे डेर सारे features है Nokia 6 में available है तो आशा करता हूँ यह वीडियो आपको help हुआ होगा बहुत अच्छे pictures निकालने क बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ